आज में लेकर आए हूँ आपके लिए एक ऐसा प्रोड़क्ट डाइविटीस के लिए जो लोग डाइविटीस कंट्रोल करने के लिए कड़वी गोली हाते हैं या मारी जो दबाई खाने से तरते हैं यह इसकी चाहते हैं उनके लिए करेला बिस्किट आज हम जानेंगे इसमे में एक पेंक्रियाज नाम की गरंती होती है जो इंसुलिन नाम का एक हार्मोन छोड़ती है यदि वो हार्मोन छोड़ना बंद कर देती है या किसी कारण से नस्ट हो जाती है तो डाइविटीस की सिकायत होने लगती है डाइविटीस होने के और भी कई कारण हो सकते हैं ले हम जान लेते हैं, टोटल कार्वाइड इसमें 5.3, एड़ेड सुगर 0%, नेचरली एक्रीम सुगर 0.185, डियेटरी फाइबर 0.5, प्रोटीन 0.8, टोटल फेड 1.9, नेचरली फैटी एसेड 0.87, मोनो अनसाचुरेड फैटी एसेड 0.72, पोली अनसाचुरेड फैटी एसेड 0. 0.22, ट्रांसफेड 0.0, कोलेस्टॉल 0.0, एनर्जी 41.5, करेला हमारे डाइबिटीज को ठीक करता है और इसमें जो न्यूट्रिशन है वो हमारे बोडी को फिट रखते हैं, इसको अन्बोक्स गरने से पहले इसके फायदे जान लेते हैं, डाइबिटीज को कंट्रोल में र इसे अन्बोक्स करने से पहले मैं आपको बता दूँ, यह एजिश्टा प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाएगा है, इस बोक्स में 100 ग्राम बिस्किट हैं, इसकी एमर्पी 70 रुपे, देखते हैं इसमें कितने बिस्किट हैं और इसका टेस्ट, चलिए इसको अन्ब एक, दो, तीन, चार, पांच, इसमें पांच पैकेट हैं और एक पैकेट में दो विस्किट हैं, चलिए इसका टेस्ट और कर लेते हैं, इसका टेस्ट के हैं सा है, यह मुझा खोल ला हूँ एक विस्किट का पैकेट, वाव, यह दिखने में तो बहुत ही सुन्दर है यह विस्किट, देखिए आप, यह बहुत सुन्दर दिखाया विस्किट, और इसका टेस्ट चलिए रूप कर लेते हैं, वाव, टेस्ट ही बहुत अच्छा इसका, इसका टेस्ट, यह दो तरह की टेस्ट में आता है, एक ब आपको हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद यदि आपको हमारे वीडियो अच्छा हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल ऐकल को ज़रूर दबाएं ताकि हैसे सम्मृद वीडियो सबसे पहले आपको